जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, आज हर घर में टेलीविज़न, टीवी उपलब्ध है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर के किस हिस्से में टीवी रखना चाहिए ताकि सकारात्मक ऊर्जा आपको हमेशा मिलती रहे। दरअसल टीवी एक तरह का आईना है, साथ ही ये ग्लास रिफ्लेक्टर के तौर पर भी काम करता है। लिहाजा वास्तु के मुताबिक टेलीविज़न को कभी भी मेन डोर के सामने नहीं रखना चाहिए। टीवी रखने की सबसे जो उत्तम दिशा मानी जाती है वो उत्तर या फिर पूर्व दिशा मानी जाती है। इन दोनों ही दिशाओं से सकारात्मक ऊर्जा संचरित होती है, जबकि दक्षिण दिशा नकारात्मक मानी जाती है। मतलब घर के दक्षिण दिशा में कभी भी टीवी नहीं होना चाहिए। साथ ही दरवाजे के ठीक सामने कभी टीवी नहीं रखना चाहिए। दरअसल पश्चिम दिशा में ना अधिक नकारात्मक और ना ही सकारात्मक ऊर्जा पाई जाती है, इसीलिए अगर उत्तर या पूर्व में जगह ना मिले तो आप टीवी को पश्चिम दिशा में भी रख सकते हैं। वास्तुशास्त्र के ज्ञाताओं का मानना है कि घर में अगर टीवी सही दिशा में रखा हो तो मन की शांति और परिवार में प्रेम भाव बना रहता है। नमस्कार दोस्तों, मैं ललित शर्मा आपका अपने YouTube channel all problems one solution में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आपको पता है कि हम वास्तु से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण टिप्स आपसे शेयर करते हैं। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगती हो तो वीडियो को फटाफट से लाइक और शेयर कर दें, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, पूर्व से उत्तर दिशा की तरफ अगर आप अपने टीवी को रखते हैं तो ये सबसे उत्तम दिशा मानी जाती है। इससे आपको हर समय पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। ऐसी दिशा में अगर आपका टीवी रखा जाता है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मौज मस्ती करेंगे, वह कॉमेडी और मौज मस्ती वाले कार्यक्रम ही ज़्यादा देखेंगे और उनमें बहुत आनंद महसूस करेंगे। पूर्व से उत्तर पूर्व की तरफ वाला स्थान टीवी के लिए आदर्श माना जाता है। यह उनको तनाव मुक्त रखने में सहायक होता है। यदि आसपास फ्रेश फ्लावर्स या आर्टिफिशियल फ्लावर्स भी लगाए जाएं तो बहुत अच्छा माना जाता है। यहाँ पूरा परिवार टीवी देखने में मस्ती और ताजगी महसूस करेगा। बहुत जल्दी कोई मानसिक तकलीफ़ इनको परेशान नहीं करेगी। कुछ समय बाद यहाँ पर रहने वाले लोग इस सकारात्मक बदलाव को भी धीरे-धीरे महसूस करना शुरू कर देंगे। इसी तरह वास्तु वाइब्स का कुछ स्थान ऐसा भी होता है जहाँ टीवी लगा होना बहुत ज़्यादा देखने से लोग अपने रिश्तों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने लग जाते हैं, क्या सही है या क्या नहीं सही। कभी-कभी यह मनन बहुत गहरा हो जाता है, वह अपनी ही बनाई सोच में गहराई से सोचने लगते हैं, जो कहीं ना कहीं बाद में उनकी पीड़ा का भी कारण बन जाता है। इसीलिए ऐसी जगह पर आपको टीवी अपना नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, यदि आपके घर में दक्षिण दिशा की तरफ टीवी लगा है तो वहाँ रहने वाले या वहाँ पर अपना ज़्यादा समय गुजारने वाले समय को शांत और आराम में महसूस करते हैं, उसे नींद भी अच्छी आती है। पश्चिम दिशा में टीवी से व्यक्ति को काम की न्यूज़ मिलती है या वह बहुत ज़्यादा सजग हो जाता है। लाभदायक संदेशों की तरफ व्यक्ति का ध्यान जाता है। इसी के साथ साथ व्यक्ति की व्यापारिक सोच में भी सकारात्मक बदलाव आने लगते हैं। और यह ज़रूर ध्यान दें कि यदि दिशा क्षेत्र संतुलित है तो तभी परिणाम आपको बेहतर मिलेंगे, अदरवाइज़ आपको नेगेटिव एनर्जी ही मिलेगी अगर आपका टीवी दक्षिण दिशा में रखा होगा तो। पूर्व से दक्षिण पूर्व की तरफ लगा टीवी घर वालों का रुझान हमेशा तनाव और चिंता दूर करने वाले कार्यक्रमों की ओर कराता है। इस स्थान पर टीवी देखने से हिस्ट्री चैनल या डिस्कवरी चैनल की ओर ध्यान जाने लगता है। व्यक्ति इन चैनल्स पर आ रहे प्रोग्रामों में आनंद को ढूंढने का प्रयत्न करता है, लेकिन इन सब का एक ही मेन महत्व है कि आपका जो घर है वो पूरी तरह से वास्तु आधारित होना चाहिए। यदि आपका घर वास्तु आधारित नहीं है तो आपको इस दिशा में आपका टीवी पॉजिटिव एनर्जी कभी नहीं देगा। इस दिशा से आपको हमेशा नेगेटिव एनर्जी ही मिलेगी। लेकिन इसके विपरीत अगर आपके घर में पूरी तरह से वास्तु से संबंधित है, अगर आपके घर में एक एक चीज़ आपने वास्तु आधारित रखी हुई है, आपका घर वास्तु के अकॉर्डिंग बना है, तो आपका टीवी किसी भी दिशा में रखा हो वो आपको हमेशा हमेशा पॉजिटिव एनर्जी ही देगा और आप हमेशा खुश रहेंगे, आनंद में रहेंगे और अपने परिवार के साथ बहुत अच्छा समय व्यतीत करते रहेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से लाइक कर दें और अगर आप चाहते हैं अपने घर का वास्तु सही करवाना तो आप हमें हमारे नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जय श्री राम दोस्तों।